क्या IPL के नेक्स्ट सीजन में impact rule रहेगा? वेल गाइस, इस रूल को काफी सारे प्लेयर्स क्रिटिसाइज किए हुए। लास्ट सीजन में मैंने आप लोगों को पूरी तरीके से कवर करके दिखाया है, including the Indian captain Rohit Sharma. उनको भी ये रूल उतना अच्छा नहीं लगता है। इसके पीछे मेन रीजन ये है कि ऑलराउंडर्स को फिर उतना चांसेस नहीं मिलता है, क्योंकि टीम्स जो impact player को अंदर लाते हैं वो या तो प्योर बैटर रहते हैं या तो प्योर बॉलर, तो इससे ऑलराउंडर्स की अपॉर्चुनिटीज को अफेक्ट हो रहा है। वेल, अभी जुलाई थर्टी एंड थर्टी फर्स्ट को टीम्स एंड बीसीसीआई का मीटिंग होने वाला है, जहां पर वो बहुत सारी चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे, जैसे कि salary cap, retention, stuff like that. But उनके बीच में impact player rule को लेकर भी डिस्कशन होगा। And according to some reports बताया जा रहा है कि नेक्स्ट सीजन में ये वाला रूल रहेगा, क्योंकि टीम्स एंड ब्रॉडकास्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इससे मैचेस और भी ज्यादा इंटेंस हो जाते हैं एंड व्यूअरशिप बढ़ जाता है, तो वो तो चाहते हैं कि ये वाला रूल रहे। बाकी आपका क्या ओपिनियन है इस रूल को लेकर, क्या इसको रहना चाहिए या नहीं, मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना।